नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल free legal advice में स्वागत करता हूं। मैं अशोक पांडे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे लगातार लीगल वीडियोस और इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। आज का जो हमारा टॉपिक है section 93 Indian penal code IPC है, और जिसमें हम लोग बात करेंगे communication made in good faith. अगर गुड फेथ में कम्युनिकेशन किया गया है तो उसके लिए IPC के हिसाब से पनिशमेंट मिलेगी या नहीं, अगर कोई ऑफेंस या कुछ क्रिएट हो जाता है किसी थर्ड पर्सन या सेकेंड पर्सन के लिए। दोस्तों, इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगा। जैसे कोई सर्जन है या डॉक्टर है, उसने अपने पेशेंट को ये इन्फॉर्मेशन दी कि थोड़े समय के बाद उसकी डेथ हो जानी है उसकी बीमारी की वजह से। ये सुनते ही पेशेंट को हार्ट अटैक आ जाता है और वो पेशेंट मर जाता है। मर जाने की वजह से डॉक्टर रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा उस पेशेंट की डेथ के लिए जिसको हार्ट अटैक आया है, because ये जो कम्युनिकेशन था, ये जो इन्फॉर्मेशन उसने अपने पेशेंट को दी, ये कम्युनिकेशन उसने गुड फेथ में ट्रांसफ़र की, गुड फेथ में अपने पेशेंट तक पहुंचाई, जो कि उसका एक प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थी। तो इस हिसाब से अगर section 93 इंडियन पीनल कोड की अगर हम लोग बात करें तो डॉक्टर को पनिशमेंट नहीं मिलेगा। इसी तरीके से कोई भी कम्युनिकेशन जो कि गुड फेथ में किया गया है वो ऑफेंस नहीं माना जाएगा Indian penal code section 93 के हिसाब से। अगर आपके कोई सुझाव या कमेंट है तो प्लीज़ आप मुझे।